Alpha Education.
अस्सलाम वालेकुम students, welcome on my YouTube channel Alpha Education. उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। तो स्टूडेंट्स, जैसे कि आप जानते हैं कि हम अपने लेक्चर्स में हमेशा लिंग्विस्टिक्स या फिर लिटरेचर के हवाले से टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम एक नया टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि एक प्ले है जिसका टाइटल है oedipus rex. हम इस प्ले की एक इंट्रोडक्शन को आज के इस लेक्चर में देखेंगे और इंट्रोडक्शन के साथ साथ हम आज के इस लेक्चर में कैरेक्टर्स को डिस्कस करेंगे, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो कि इस प्ले की समरी को पढ़ते हैं या फिर एनालिसिस को पढ़ते हैं और उनको कैरेक्टर्स के हवाले से कंसेप्ट क्लियर नहीं होता, तो तब उनको समझ नहीं आती कि कौन से कैरेक्टर का क्या रोल है। ये लेक्चर डिलीवर हो रहा है थ्रू Alpha Education. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये लेक्चर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी इससे फ़ायदा हो। तो चलिए टाइम वेस्ट के बगैर आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं और आज हम एक प्ले डिस्कस करने वाले हैं जिसका टाइटल है oedipus rex. तो स्टूडेंट्स, oedipus rex जो कि एक ग्रीक प्ले है जिसको एक ग्रीक राइटर ने लिखा है। ये प्ले लिखा है sophocles ने। ये एक ग्रीक ट्रेजिक ड्रामाटिस्ट है। ट्रेजिक ड्रामाटिस्ट का मतलब कि वो राइटर, वो ड्रामाटिस्ट जो कि ज़्यादातर ट्रेजिडीज़ लिखता है। तो sophocles एक ग्रीक ट्रेजिक ड्रामाटिस्ट है जिन्होंने एक प्ले लिखा है जिसका टाइटल है oedipus rex. उसके बाद इसके कैरेक्टर्स पे हम नज़र डालते हैं कि इसमें कौन-कौन से कैरेक्टर्स हैं। अगर हम यहाँ पे देखें जो मैंने अंडरलाइन किए हुए हैं और जिनका कलर डिफरेंट है, ये मेन कैरेक्टर है इस प्ले के। इसमें सबसे पहले हमारे पास आता है oedipus, फिर उसके बाद priest, then Creon, Tiresias, Jocasta, messenger, second messenger and shepherd. ये जस्ट आपको याद दिलाने के लिए कि कौन-कौन से कैरेक्टर्स हैं इस प्ले में। आगे जाके हम एक एक कैरेक्टर्स के हवाले से बात करेंगे और सभी कैरेक्टर्स को एक साथ पे डिस्कस करेंगे। उसके बाद इस प्ले में जो म्यूट कैरेक्टर्स हैं, यानी जिनके कोई एक्शन इन्वॉल्व नहीं है या फिर जिनके कोई भी डायलॉग्स इन्वॉल्व नहीं है, वो है डॉटर्स ऑफ oedipus. ये oedipus की दो बेटियां हैं जिनका नाम है एंटीगोन और इसमीन। ये वो कैरेक्टर्स हैं जो through out the play silent रही और इनका कोई भी एक्शन या फिर ऐसे मेन काम नहीं था इस प्ले में और इनको म्यूट कैरेक्टर्स कहा जाता है। उसके बाद डेट प्रीमियर, यानी सबसे पहली बार ये प्ले परफॉर्म हुआ था 429 बीसी में। और इसी तरह प्लेस प्रीमियर में अगर हम देखें तो ये थिएटर ऑफ डायोनिसिस में उस टाइम पे ये परफॉर्म हुआ था और ये थिएटर था एथेंस में। उसके बाद इसकी ओरिजिनल लैंग्वेज जो थी वो क्लासिकल ग्रीक थी। मैंने बताया था कि ये ग्रीक राइटर ने लिखी है, बाद में जो हम इसका इंग्लिश वर्जन पढ़ते हैं ये इसकी ट्रांसलेशन है। और इसकी जो सेटिंग है, यानी ये प्ले जहाँ पे इस प्ले का जो सेटिंग बताया जाता है कि कहाँ पे ये प्ले हुआ है और इसकी जो कहानी की जो सेटिंग है वो है थीब्स की। और इसके बाद जॉनरा इस प्ले की क्या है कि ये एक ट्रेजिडी है, ये कॉमेडी नहीं है, यानी इसकी जो एंडिंग है वो हैप्पी एंडिंग नहीं है, वो एक ट्रेजिक एंडिंग है जिसको देख के ऑडियंस कैथार्सिस करती हैं या फिर रोते हैं और दुख का इजहार करते हैं। तो ये थी एक छोटी सी इंट्रोडक्शन इस प्ले के हवाले से, ताकि आपको पता हो कि इसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन क्या है। तो स्टूडेंट्स, अब हम डिस्कस करते हैं कैरेक्टर्स को कि इस प्ले में मेन मेन और माइनर यानी जो मेजर कैरेक्टर्स हैं और जो माइनर कैरेक्टर्स हैं वो कौन से हैं। मैं जस्ट आपको कैरेक्टर्स की इंट्रोडक्शन करवाऊंगा ताकि आपको पता हो कि कौन से कैरेक्टर का क्या रोल है, और आने वाले लेक्चर्स में हम इस प्ले की डिटेल समरी देखेंगे और उसके बाद एक एक कैरेक्टर की कैरेक्टर analysis और साथ में थीम्स को भी डिस्कस करेंगे। लेकिन आज के लिए ज़रूरी ये है कि हम कैरेक्टर्स पे बात करें कि कौन कौन से कैरेक्टर्स इस प्ले में इन्वॉल्व हैं। तो सबसे पहले जो मेन कैरेक्टर है इस प्ले का, जिसके गिर्द ये पूरा प्ले रिवॉल्व करता है, वो है किंग oedipus. ये एक किंग है एक सिटी का, जिस सिटी का नाम है थीब्स। वो किंग कैसे बना और इसके प्ले में ट्रेजिडी कहाँ पे पाई जाती है और कैसे इसकी लाइफ एक ट्रेजिक लाइफ बन जाती है, वो हम आने वाले लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे ज़रूरी बात कि ये इस प्ले का हीरो है और मेन कैरेक्टर है। अच्छा स्टूडेंट्स, कैरेक्टर इंट्रोड्यूस करवाने के लिए मैंने अपने दोस्तों के स्नैपचैट से कुछ बिटमोजीज़ के स्क्रीनशॉट लिए ताकि आपको कैरेक्टर्स मिक्स ना हो जाएं या फिर आपको एक डिस्टिंग्विश, एक डिफ्रेंसिएशन हो कि हाँ फ़लाना कैरेक्टर फ़लाना है, ताकि आपको ये मिक्स ना हो जाए। तो इस वजह से मैंने कैरेक्टर्स को एक बिट बिटमोजीज़ के साथ प्रेजेंट किया है ताकि आपको थोड़े से क्लियर हो जाए। तो सबसे पहला और मेन कैरेक्टर है किंग oedipus. अब किंग oedipus लायस और जुकास्टा का बेटा है, यानी लायस और जुकास्टा ये इसके रियल फादर एंड मदर हैं किंग oedipus के। बाद में जब किंग लायस मर जाता है और जब हम इसकी समरी को देखेंगे तो बाद में वक्त गुजरने के बाद जब ये किंग बन जाता है तो ये जुकास्टा से ही शादी करता है। यानी किंग oedipus की जो ट्रेजिडी है वो यही है कि इसको एक ब्लाइंड प्रॉफिट या फिर एक ओरेकल ऑफ डेल्फी, यानी एक प्रोफेसी, इनके माँ बाप को एक ओरेकल ने एक प्रोफेसी की होती है कि आपका ही एक बेटा पैदा होगा जो कि अपने बाप को मारेगा और अपनी माँ से शादी करेगा। और बाद में ऐसे ही होता है, ये लायस को एक जगह पे मारता है और फिर वो थीब्स की सिटी का किंग बन जाता है और अपनी माँ से शादी करता है। लेकिन किंग oedipus को इस बात का इल्म नहीं होता कि मैं जिससे शादी कर रहा हूँ वो औरत मेरी माँ है। तो ये इसके रियल फादर और मदर है और साथ ही साथ जुकास्टा इसकी वाइफ भी हैं। उसके बाद आते हैं Merope and Polybus. Merope and Polybus, इन्होंने गोद लिया है किंग oedipus को। जब इन्होंने वो प्रोफेसी सुनी कि ये हमारा एक बेटा पैदा होगा जो कि अपने बाप को मार के अपनी माँ से शादी करने वाला है, तो जब भी जब इनके घर में किंग oedipus पैदा हुआ, यानी जब इनके घर में oedipus पैदा हुआ, तो उन्होंने इसके हाथ पाँव बांध के एक शेफर्ड को दे दिया कि जाके इसको कहीं दूर फेंक के आए ताकि वो प्रोफेसी ठीक ना हो और इस तरह से ये लोग एक इतने बड़े लानत और एक कर्ज से बच जाएं। लेकिन हुआ क्या कि उस शेफर्ड ने आके वो किसी और को दे दिया और बाद में इनके चूँकि औलाद नहीं थी, इन्होंने oedipus को गोद लिया और इस तरह यह कुछ अरसे के लिए मिरोप और पोलिबस का एक शहज़ादा बन के रहा कोरिंथ में। ये इसके सपोज्ड मदर एंड फादर है, ये इसके रियल फादर और मदर नहीं है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है क्रियोन। क्रियोन जोकास्टा का भाई है, इसी तरह लायस का ब्रदर इन लॉ बन जाता है और साथ ही साथ ये oedipus का भी ब्रदर इन लॉ बन जाते हैं, चूँकि इसने इसकी बहन से बाद में शादी कर लेता है और साथ ही साथ ये इसका अंकल भी है, ठीक है। लेकिन ज़रूरी बात ये कि ये जोकास्टा का भाई है और oedipus जब किंग बन जाता है ये उसके साथ वज़ीर के तौर पे रहता है। उसके बाद है इस्मीन और एंटीगोन। जब oedipus जोकास्टा से शादी करता है तो उनके दो बेटियां होती हैं, मतलब जो उनकी दो बेटियां हैं वो उसमें से एक का नाम इस इस्मीन और दूसरी का नाम एंटीगोन है। थ्रू आउट द प्ले ये म्यूट रहती हैं, इनका कोई मेन एक्शन नहीं है, ना ही इनके कोई मेन डायलॉग है, इनको कोई डायलॉग नहीं दिए गए, ना ही कोई ख़ास एक्शन है, तो इस वजह से इनको म्यूट कैरेक्टर्स कहते हैं। उसके बाद है प्रीस्ट। प्रीस्ट वो पादरी है जो कि अपने थीब्स की सिटी के जो मसले हैं वो किंग के पास लेके आते हैं और उनको बताते हैं कि हम पे एक बहुत बड़ी आफत आ चुकी है और आप हमें इस आफत से बचाएं। यानी ये अपने सिटी के लोगों को रिप्रेजेंट करता है और अपना मसला किंग oedipus के सामने रखता है। फिर हमारे पास टायरीसियस आता है जो कि एक ब्लाइंड प्रॉफिट है, जो कि एक प्रोफेसी देते हैं कि किंग oedipus अपने आप, जब किंग oedipus को इस बात का इल्म होगा कि उसने अपने बाप को मार के अपनी माँ से शादी की है, तो वो इस गम में अपनी आंखें निकाल देंगे और जब वो अपनी आंखें निकालेंगे तो फिर उसके बाद किंग oedipus अपने ही इस शहर को छोड़ के चले जाएंगे। तो ये एक ब्लाइंड प्रॉफिट है जिसका नाम है टायरीसियस। उसके बाद है थीबन शेफर्ड, जिसको वो शेफर्ड जिसको जोकास्टा ने अपना बेटा दे दिया था कि वो उसको कहीं दूर ले जाके छोड़ देता कि उसकी डेथ हो जाए और वो लोग इस ट्रेजिडी से बच जाएं। <clears throat> उसके बाद है कोरिंथन मैसेंजर। ये वो मैसेंजर है जो कि प्ले के लास्ट पे आता है और oedipus को इस बात की खबर देता है कि उसका बाप मर चुका है, लेकिन बाद में वो बताता है कि बाप असल में उसका पोलिबस नहीं बल्कि कोई और था। और ये लोग बताते हैं कि कोरिंथ कोरिंथन जो मैसेंजर होता है ये oedipus को बताता है कि मीरोप तुम्हारी असली माँ नहीं थी। तो ये मेन कैरेक्टर हैं इस प्ले के, जिसमें हम देखें पोलिबस और मीरोप कोरिंथ के शहज़ादा और शहज़ादी हैं, यानी किंग और क्वीन है। और इसी तरह लाइस एंड जोकास्टा ये थीब्स के किंग और क्वीन थे, लेकिन चूँकि लाइस को बाद में मार दिया जाता है तो उसके बाद king Oedipus and Jocasta Thebes के किंग और क्वीन बन जाते हैं। तो स्टूडेंट, ये मैंने कोशिश की कि आपको कैरेक्टर्स समझा सकूं कि कैरेक्टर्स कौन कौन से हैं।
इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम इस सी प्ले की एक डिटेल समरी देखेंगे कि प्ले स्टार्ट कैसे होता है और इसकी असल स्टोरी क्या है और किस तरह oedipus की लाइफ में ये ट्रेजिडी आती है और कैसे ये प्ले एंड हो जाता है। तो आप मज़ीद लेक्चर्स भी देखिएगा जो मैं इसके हवाले से अपलोड करूँगा, ताकि आपको oedipus rex के हवाले से सारी इन्फॉर्मेशन जितनी भी चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाएँ। तो स्टूडेंट्स, ये था आज का लेक्चर। अगर आज के लेक्चर की समझ आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, ये लेक्चर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इससे फ़ायदा हो। तो तब तक जब तक मैं नया लेक्चर अपलोड नहीं करता, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए रखें और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के में एक नए कंसेप्ट के साथ हाजिर होंगे। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।